चलिए दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं internet and web page designing और इसके अंतर्गत हम जो है जो पढ़ रहे हैं एक्सप्रेशन वेब। वेब एक्सप्रेशन जो है एक प्रकार से माइक्रोसॉफ्ट का प्रोडक्ट है और अभी हमने इसके पहले इसको इंस्टॉल करना, यानी कि पहले डाउनलोड करना, डाउनलोड करके इंस्टॉल करना और बेसिक चीज़ें इसके बारे में देखे थे। चलिए मैं जो वो चीज़ें आपको फिर से एक बार बता देता हूँ और उसके बाद हम जो है आगे की चीज़ें यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो देखिए स्टार्ट कैसे करते हैं, स्टार्ट बटन में जाएंगे और यहाँ देखिए माइक्रोसॉफ्ट एक्सप्रेशन वेब 4 जो है हमने इंस्टॉल करे थे, इसको क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद हम जैसे इस पर देखिए यहाँ देखेंगे तो हमारे सामने एक प्रकार से मेन विंडो यहाँ डिस्प्ले हो चुकी है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमने एनवायरनमेंट तो सेटअप कर लिए थे, हम सबसे पहले देखेंगे एक बार फिर से वेबसाइट बनाना, न्यू वेबसाइट कैसे बनाते हैं। मैंने टेम्पलेट के थ्रू वेबसाइट बनाना बताया था, अभी हम जो है न्यू वेबसाइट यानी कि ब्लैंक वेबसाइट कैसे तैयार करते हैं उसको यहाँ पे देखने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पे हम जो है सबसे पहले क्या करते हैं, आ, साइट मेनू में जाते हैं। मैंने साइट मेनू के बारे में बताया था आपको और साइट मेनू में आप जैसे ही जाओगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, देखिए न्यू साइट, या आपके पास पहले से है तो आप ओपन कर सकते हो। रिसेंट में जो साइट हमने काम करी उनकी लिस्ट यहाँ दिखती है। आप क्लोज़ करना चाहते हैं वर्तमान वाली उसको क्लोज़ कर सकते हैं, पर हमारे पास टास्क है न्यू साइट कैसे बनाते हैं। न्यू साइट पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने न्यू का डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले होगा, ठीक है, न्यू का डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले होगा और इसके बाद यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें मिलती है, जैसे यहाँ देखिए जनरल और टेम्पलेट। तो टेम्पलेट में हमको प्री डिफाइन मिलती है, जो स्ट्रक्चर बने बनाए हम उनको एडिट कर सकते हैं। दूसरी चीज़ जनरल में हमको यहाँ तीन तीन टाइप के मिलते हैं, वन पेज साइट, एम्प्टी और इम्पोर्ट साइट विजार्ड। तो ये तो कहीं ऑनलाइन सर्वर से हम इसको ला सकते हैं, रिमोट सर्वर जहाँ भी। यहाँ हम वन पेज साइट को क्लिक करेंगे और आप लोकेशन चाहे तो चेंज कर सकते हैं, दूसरा आप नाम उसका चेंज कर सकते हैं। हम इसको सिंपल क्या करेंगे, ओके बटन पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पर default dot H T M L नाम से एक पेज दिख रहा है और यहाँ देखिए आपको फोल्डर लिस्ट में एक लोकेशन आ गई, लोकेशन के नीचे default dot H T M L. आप इसको सिंपल राइट क्लिक करें डिफ़ॉल्ट के ऊपर और यहाँ रीनेम के ऊपर क्लिक करें और यहाँ देखिए क्या करें, इंडेक्स, इसका नाम दे दीजिए इंडेक्स। सिंपल क्या करना है, इंडेक्स और यस कर दीजिए। इस पेज का नाम हो गया index dot H T M L. अब index dot H T M L की कोडिंग विंडो में मैं जाऊँगा। कोडिंग विंडो में कैसे जाते हैं, इस पर सिंपल आपको डबल क्लिक करना है। ये देखिए मैंने डबल क्लिक करा, हम कोडिंग विंडो में यहाँ पहुँच गए। कोडिंग विंडो में भी तीन चीज़ के तीन प्रकार की यहाँ पे बटन दिखती है, जैसे एक कोड है, एक स्प्लिट है और एक डिज़ाइन है। इसका मतलब है कोड का मतलब जो हम कोड करते हैं वो कोड दिखेगा, डिज़ाइन में उस कोड की डिज़ाइनिंग क्या आई है वेब ब्राउज़र के अंतर्गत वो दिखेगा, और स्प्लिट के अंतर्गत दोनों चीज़ दिखेगी। दोनों चीज़ का मतलब एक में कोड दिखेगा और आधे मतलब आधा आधा भाग होगा, ऊपर वाला भाग में कोड, नीचे वाले भाग में डिज़ाइन। जो हम यहाँ काम करेंगे उसकी डिज़ाइनिंग यहाँ पे देखेगी। तो अभी हम सिंपल कोड विंडो में चलते हैं।
और कोड विंडो में आप देखोगे, देखिए यहाँ पे आपको एच टी एम एल और बेसिक जो टैग है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे कुछ सेटिंग होती है, जैसे टूल्स में आप जाओगे तो यहाँ देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा page editor option. Page editor option में आप जाओगे तो यहाँ पे आपको देखिए बहुत सारी सेटिंग्स मिलेगी। ऑथरिंग टूल में आप जाके सेट, सेट कर लीजिए, एच टी एम एल रहना चाहिए और यहाँ पे ये सारी चीज़ें टिक रहना चाहिए, बाकी चीज़ें आप जो है इसको ओके कर सकते हो, ठीक है। ओके करने के बाद हम सिंपल, अ, जो बॉडी है, बॉडी के अंदर हम क्या लेते हैं, एक एच वन टैग लेते हैं। अब एच वन टैग हमने एच टी एम एल के अंतर्गत देखे थे और एच वन में हम लिख देते हैं this is first web page, this is first web page. इस प्रकार से हम क्लिक कर देते हैं, मतलब लिख देते हैं और इसको कंट्रोल एस करते जाइए। कंट्रोल एस करने की अपेक्षा आप कंट्रोल एस यहाँ पे कर दीजिए और इसमें डिज़ाइन में जाकर देखेंगे, देखिए यहाँ दिख रहा है। हम इसको सिंपल ब्राउज़र में भी रन करा सकते हैं। ब्राउज़र में रन कराने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, जो फाइल है, फाइल मेनू में जाएंगे और यहाँ पे आपको preview in browser, preview in browser और यहाँ पे देखिए आपको क्रोम यानी कि रिसेंटली जिसमें आपने रन किया है उसका, अ, जो है नाम दिखेगा। दूसरी चीज़ उसका शॉर्टकट भी आपको दिख रहा है एफ ट्वेल्व। एफ ट्वेल्व में आप जो है आप डायरेक्टली रन करा सकते हो। दूसरी चीज़, इस जो इंडेक्स वाला जो नाम दिख रहा है इस पे ऊपर राइट क्लिक करेंगे और प्रीव्यू इन मल्टीपल ब्राउज़र या फिर रिसेंट में जो हमने उपयोग करे उसका नाम दिखेगा। रिसेंट में जिस ब्राउज़र का उपयोग किए हैं उसका नाम यहाँ पे दिखाई दे रहा है। हम सिंपल फाइल मेनू में जाकर प्रीव्यू इन ब्राउज़र और यहाँ क्रोम में जाकर, अ, क्लिक करेंगे। हमारा जो, अ, वेबसाइट है, वेब पेज है वो यहाँ पर रन हो चुका है, जिसमें हमारा सिंपल जो हमने काम किए थे वो दिखाई दे रहा है। आई होप आपको इतनी चीज़ें क्लियर हुई होगी, ठीक है। हमने बेसिक रूप से क्या देखे हैं, न्यू वेबसाइट बनाना देखें और सिंपल हमने उसका नाम बदलना देखें। नाम बदलने के साथ साथ में हमने तीन व्यू पढ़े यहाँ पर, कोड व्यू, स्प्लिट व्यू और डिज़ाइन व्यू। यहाँ पे हमने इसको वेब ब्राउज़र में रन करा कर भी देखें। ये तो बात हो गई न्यू वेबसाइट की। यदि हमको इंडेक्स के साथ में एक और वेब पेज ऐड करना है तो आपको यहाँ वेब पेज के साथ साथ में H T M L, A S P बहुत सारे वेब पेजेस देखने को मिलते हैं जिनको आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो हम सिंपल यहाँ ब्लैंक वेब पेज को ऐड करना सीखेंगे। चलिए, सबसे पहले आपको फिर से फाइल मेनू में जाना है या फिर देखिए यहाँ स्टैंडर्ड टूल बार नज़र आ रहा है। स्टैंडर्ड टूल बार में आपको कुछ बेसिक चीज़ें नज़र आ रही हैं। तो या तो आप इसमें से किसी ऑप्शन का प्रयोग कर लें, जैसे हमने देखिए न्यू डॉक्यूमेंट में यहाँ जाकर देखेंगे तो न्यू पेज, बहुत सारी चीज़ें यहाँ आ रही। यही चीज़ हमको फाइल मेनू में न्यू के अंतर्गत पेज में मिलेगा। जैसे हम पेज में जाएँ तो यहाँ न्यू के अंतर्गत देखिए यहाँ पे आपको general, A S P dot net, class, C S S layout, style sheet, frame page, इस प्रकार से आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मिल रही। फ्रेम में देखिए इस प्रकार से आपको जो वेबसाइट के फ्रेम होते हैं ना, उस प्रकार की चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल रही है। हालांकि ये फ्रेम है। स्टाइल शीट में स्टाइल शीट बनी बनाई मिलेगी भाई, जो हमको उपयोग करना है उससे रिलेटेड बनी बनाई। सी एस एस में हमको सी एस एस के लेआउट देखने को मिलेंगे जो आपको तैयार करना है कोडिंग करके उसके लिए।
दूसरी चीज़ A S P dot net में जो हम A S P dot net में काम करते हैं उससे रिलेटेड चीज़ें मिलेगी, पर हमको जाना कहाँ, जनरल में। जनरल में जाओगे तो यहाँ शुरू में दिख रहा है एच टी एम एल, तो एच टी एम एल को आपको क्लिक करना है, मतलब सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको सिंपल ओके बटन पर क्लिक करना है। अब ये तो बन गया देखिए अनटाइटल्ड। अनटाइटल्ड को हम कंट्रोल एस करेंगे, कंट्रोल एस मतलब सेव। जैसे हम कंट्रोल एस करेंगे तो देखिए जिस वेबसाइट को हमने बनाया है माय वेबसाइट माय साइट 17, उसके साथ इंडेक्स है, तो इंडेक्स के साथ में एक और पेज सेव कर देते हैं, जैसे इसका नाम कर देते हैं सेकंड, इसका नाम सेकंड कर देते हैं और सिंपल आपको सेव बटन पर क्लिक करना। अब आप बोलोगे एक्सटेंशन क्यों नहीं, तो हमने डायरेक्टली एच टी एम एल ही ओपन किया है, मतलब एच टी एम एल पेज को ही बनाया है। तो यहाँ ये बाय डिफ़ॉल्ट एच टी एम एल के नाम से ही सेव होगा, file name dot H T M L. जैसे इसको क्लिक करेंगे तो देखिए इंडेक्स के जस्ट नीचे second dot H T M L यहाँ नज़र आ रहा है। ठीक है, तो आपको अलग-अलग प्रकार के पेज मिल गए। इसमें भी हम जो है सिंपल कोडिंग कर सकते हैं। सिंपल कोडिंग कैसे, इसमें कोडिंग करिए, जैसे हम यहाँ लिख लेते हैं एच वन, यहाँ भी एच वन लिखें और आ, लिख देते हैं दिस इज़ ब्लैंक पेज. क्या लिख देते हैं, दिस इज़ ब्लैंक पेज, इस प्रकार से। और डिज़ाइन में जाकर देख लीजिए इसी की, देखिए यहाँ लिखा आ रहा है, या फिर इसको भी राइट क्लिक करके आप ब्राउज़र में देख सकते हैं, क्रोम में, देखिए दिस इज़ ब्लैंक पेज. तो इसका मतलब है हमने न्यू साइट बनाना भी देख लिए और उसमें जो है पेज को ऐड कैसे करते हैं वो भी यहाँ पे देख लिए। अब बात आती है कि इसमें सी एस एस को कैसे ऐड करें। तो हमारी साइट का नाम 17 है, उसके नीचे हमने मतलब 17 के अंतर्गत index dot H T M L by default page है, दूसरा second dot H T M L है। तो ये दो पेज तो हमारे एच टी एम एल के हैं, पर हम चाहते हैं इसके लिए सी एस एस लेकर आए। सी एस एस क्या होती है उसके लिए पीछे आप कंप्लीट वीडियो देख लें, ठीक है, तो उसमें आपको समझ में आ जाएगा। चलिए फिर से चलते हैं फाइल में और न्यू में चलते हैं। न्यू में जाकर पेज में चलते हैं। पेज में आपको जनरल के अंतर्गत ही सी एस एस मिलेगा और सी एस एस को आपको क्या करना है, ओके। ठीक, सी एस एस को जैसे ही आपने ओके करे हैं तो देखिए अनटाइटल सी एस एस के नाम से, अनटाइटल डॉट सी एस एस के नाम से यहाँ पेज आ गया है। इसको कंट्रोल एस करो सिंपल। अब देखिए यहाँ नाम पूछ रहा है तो यहाँ नाम हम दे देते हैं स्टाइल, स्टाइल दे दिए और क्या करना है, सेव। ठीक, अब देखिए आप इंडेक्स बना हुआ है, सेकंड ये टैब है, इनको क्या बोलते हैं, टैब। जैसे साइट का व्यू दिखेगा, इंडेक्स का व्यू दिखेगा, उसके बाद आपको second H T M L, second dot H T M L, उसके बाद स्टाइल डॉट सी एस एस। इसका मतलब हम जो भी स्टाइल शीट बनाएंगे वो इसके अंतर्गत बनाएंगे लिखने के लिए, और उसके बाद अप्लाई कहाँ होगा, इसमें। पर इसमें अप्लाई करने के लिए आपको करना क्या पड़ता है, यहाँ पे लिंक टैग लगाना पड़ता है। तो लिंक टैग लगाने की ज़रूरत यहाँ नहीं पड़ेगी, क्योंकि हम यूज़ कर रहे हैं what you see is what you get, यानी कि जो आप देखते हो वैसे ही आप प्राप्त करते हो। इसका मतलब है जो हमारा एच टी एम एल एडिटर है वो काफ़ी एडवांस है, जिसे हम माइक्रोसॉफ्ट एक्सप्रेशन वेब बोलते हैं। ठीक है, तो इसमें स्टाइल शीट को कैसे ऐड करें, इसमें स्टाइल शीट को ऐड करने के लिए आपको इंडेक्स वाला जो पेज है उसमें जाना है और उसमें जाने के बाद आपको कहाँ जाना है, देखिए यहाँ पे आपको राइट साइड में देखिए मैनेज स्टाइल्स के नाम से एक जो है प्रॉपर्टीज़ विंडो टाइप का दिख रहा है, ठीक है, विंडो दिख रही है और इसमें जाना है न्यू स्टाइल, नीचे अटैच स्टाइल शीट, तो आपको क्लिक करना है अटैच स्टाइल शीट में। अटैच स्टाइल शीट में जैसे आप क्लिक करोगे तो हमारी स्टाइल शीट का नाम क्या है वो आपको यूआरएल यहाँ देना पड़ेगा। तो हमको सिंपल इसको ब्राउज़ कर लेना है। जैसे हम ब्राउज़ पर क्लिक करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारी साइट 17 है, उसको ओपन करके दिखाया इसने और यहाँ पे हमारी स्टाइल का नाम है स्टाइल और इसको ओपन करेंगे। ओपन करें तो देखिए उसका नाम आ गया। नाम आने के साथ साथ आप देख सकते हैं यहाँ जितने भी HTML page है उसमें यूज़ करना है या फिर करंट HTML page में यूज़ करना है, जैसे इंडेक्स है, लिंक लिंक लाना है इसकी अटैच के रूप में या फिर इंपोर्ट करना। तो हमको लिंक लाना है और करंट HTML page में ही यूज़ करना है। सिंपल हम ओके करेंगे। तो आप ध्यान से देखिए जो हमारे index dot H T M L है उसमें हेड सेक्शन के अंतर्गत लिंक टैग जुड़ गया है एच आर ई एफ में स्टाइल डॉट सी एस एस, अगर ये कहीं लोकेशन में रहती तो लोकेशन सहित आ जाता। रिलेशन स्टाइल शीट टाइप का है और टाइप इसका टेक्स्ट और सी एस एस है। ये हो गया हमारा कंप्लीट, ठीक। अब इसको हम करेंगे सिंपल सेव। अब यहाँ डिज़ाइन में जाकर देखें कि कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, क्यों? क्योंकि अभी हमने स्टाइल शीट में किसी भी प्रकार की कोडिंग नहीं करे हैं। तो चलिए कोडिंग कर लेते हैं। कैसे कोडिंग करते हैं, तो हमको करना क्या है, इंडेक्स जो पेज है उसमें बॉडी टैग को ऐसे सेलेक्ट करो या नहीं भी करो तो भी टेंशन नहीं। चलिए यहाँ बॉडी टैग को हम सेलेक्ट करते हैं या फिर डिज़ाइन व्यू में चलते हैं। डिज़ाइन व्यू में बॉडी टैग को यहाँ से सेलेक्ट करें। आपको मैनेज स्टाइल शीट में जाकर क्या करना है, न्यू स्टाइल पर क्लिक करना है। न्यू स्टाइल पर आप जैसे क्लिक करोगे तो आपको करना क्या है, यहाँ पे न्यू स्टाइल पर क्लिक करो, एक डायलॉग बॉक्स डिस्प्ले होगा, दिख रहा है। यहाँ आपका डायलॉग बॉक्स दिखने लगा और यहाँ आपको देखिए एग्जिस्टिंग स्टाइल शीट में जो है आपको क्या करना है, इसका आ, जो है एड्रेस बताना। इसका मतलब जो भी आप सेटिंग करोगे वो कहाँ पे होना चाहिए अप्लाई, तो आपको एग्जिस्टिंग स्टाइल शीट यानी कि पहले से जो स्टाइल शीट बनाकर रखे हैं उसमें होना चाहिए। तो क्या नाम आपके स्टाइल शीट का, ब्राउज़ कर लो, स्टाइल डॉट सी एस एस, ये देखिए आ गया। और इस सेलेक्टर का नाम क्या होगा, सेलेक्टर क्या होता है, तीन प्रकार के होते हैं वो हमने पढ़े थे। एलिमेंट सेलेक्टर होता है, आईडी सेलेक्टर होता है और एक क्लास सेलेक्टर होता है। तो हम यहाँ पे एलिमेंट सेलेक्टर का उपयोग करेंगे। जैसे बॉडी है तो बॉडी का हमने नाम लिख दिया सिंपल बॉडी, ठीक, और एग्जिस्टिंग है तो स्टाइल शीट का नाम भी दे दिए। फॉन्ट में हमको फॉन्ट फैमिली सेलेक्ट करना है, जैसे हमने नॉर्मली लिख लिया कैलिबरी। फॉन्ट साइज हम ले लेते हैं यहाँ पे मीडियम, ठीक है। फॉन्ट वेट हम ले लेते हैं यहाँ पे नॉर्मल, ठीक है। फॉन्ट स्टाइल भी हम ले लेते हैं नॉर्मल, यहाँ पे ले लो, ठीक। फॉन्ट वेरिएंट भी नॉर्मल ले लेते हैं। उसके बाद फॉन्ट का कलर हम ले लेते हैं आ, क्या, ब्लू, ठीक। ये चीज़ हमने यहाँ पे ले ली है। अब इतनी चीज़ लेने के पश्चात हम करते क्या हैं, इसको कर देते हैं ओके, ओके करने के पहले आप अप्लाई करो। अप्लाई जैसे ही करोगे और ओके करोगे तो देखिए स्टाइल के जस्ट नीचे बॉडी जुड़ गई है और आप स्टाइल सीट में जाओगे देखिए इतनी सारी चीज़ आपको मिल जाएगी, जबकि ये कोडिंग आपको लिखना पड़ता था, परंतु हमारे पास में एक्सप्रेशन वेब तो हमारे काम को आसान बनाने के लिए यूज़ कर रहे हैं हम, इसलिए हमको लिखना नहीं पड़ रहा है। तो हमारा देखो यहाँ पे देखिए कलर आ चुका है। यदि हम चाहें बैकग्राउंड कलर लेना तो वो भी यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। जैसे हम देखिए इसी में अगर फिर से देखिए यहाँ कंट्रोल मैनेज स्टाइल सीट में जाकर बॉडी पर राइट क्लिक करें और मॉडिफाई करें, मॉडिफाई स्टाइल, तो देखिए बैकग्राउंड में जाकर इसका हम जो है बैकग्राउंड कलर भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे देखिए मोर और यहाँ जाकर ओके, ठीक। ये देखिए इमेज में हम कर देते हैं नन, ठीक। अब देखिए हम फिर से चलते हैं कहाँ पे, यहाँ। तो अब देखिए आपका बैकग्राउंड भी चेंज हो गया है। हम चाहे तो इसको ब्राउज़र में रन करा सकते हैं। कहाँ पर रन कराएं, ब्राउज़र पर। ये देखिए, ठीक, इसको ओके कर देते हैं। अब देखिए यहाँ ब्राउज़र आपका जो है, ब्राउज़र में भी वही चीज़ें कैसी दिख रही है, स्टाइल सीट के साथ में दिख रही है। तो अभी हमने क्या सीखा, अभी हमने सिंपल एक न्यू वेबसाइट बनाना सीखा। न्यू वेबसाइट के साथ साथ में उसको, अ, जो है मैनेज कैसे करते हैं, डिज़ाइन व्यू, स्प्लिट व्यू और कोड व्यू। साथ में हमने दूसरा न्यू वेब पेज बनाना देखा, उसमें, उसमें थोड़ी सी कोडिंग करके उसको भी रन कराया, प्रीव्यू कैसे कराते हैं, रन कैसे कराते हैं। फिर हमने स्टाइल सीट देखें, स्टाइल सीट को ऐड कैसे करते हैं, ठीक है, उसको अटैच कैसे करते हैं, उसमें कोडिंग कैसे करते हैं और कोडिंग करने के साथ साथ इसमें अप्लाई कैसे करते हैं, सारी चीज़ें। दूसरी हमने स्टाइल बनाया है तो उसको मॉडिफाई करना भी देखें और विस्तार से हम जो है धीरे धीरे करके इसके बाद एक एक करके यहाँ पे देखते जाएंगे, ठीक है।